Hello guys and welcome back to Indian Girl in Europe. मैं हूँ Surbhi, Indian girl in Europe, और आज हम लोग आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आए हैं जो इंडिया में बैठे लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग हो सकता है और भी बहुत सारी कंट्रीज के लोगों के लिए जो ईयू का पार्ट नहीं है।
मैं हूँ दीपक।
तो टॉपिक क्या है दीपक?
बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आज हम बात करने वाले हैं कि IT Professionals के लिए job market, current job scenario क्या है जर्मनी के अंदर। तो उस पर हम डिटेल में बात करेंगे, पूरा वीडियो देखना, जो जो आपको करंट सिचुएशन है वो सारी चीज़ बताएँगे। तो लेट्स स्टार्ट।
और अगर आप IT professional नहीं हो और अगर आपका डोमेन और कुछ है तो भी उसके बारे में हम कुछ डिस्कस करेंगे। और चलो फिर हम स्टार्ट करते हैं।
और हमने चाय सजा के रखी है तो, तो पी भी लेंगे।
<laughs>
हम्म, तो शुरू करते हैं सुरभि। सबसे पहला पॉइंट,
सबसे पहला पॉइंट मैं स्टार्ट करती हूँ कि जर्मनी में एकदम से IT Professionals की जॉब्स जो हैं या Job market है वो कैसा है कोविड के बाद का।
हाँ,
तो उसके बारे में मैं आपको बस यही बोल सकती हूँ कि Job market जो IT Professionals के लिए वो बहुत अच्छा है इस टाइम पर। वी हैव हर्ड बहुत सारे लोगों से कि यहाँ का जो Job market है, मतलब लोगों को जॉब्स जो हैं वो विद इन जर्मनी तो बहुत ईजिली मिल ही रही है, लेकिन अगर मैं बात करूँ दूसरी कंट्रीज लाइक इंडिया, पाकिस्तान, ईरान, यहाँ के लोगों को भी जॉब्स जो हैं वो बहुत ईजिली मिल रही हैं यहाँ पर।
हम्म,
और उसका रीज़न क्या है दीपक, क्यों इतनी ईजिली मिल रही हैं जॉब?
देखो जितना हमें समझ में आया है, जो हम यहाँ पर रह के, जर्मनी में रह के जितना हम समझ रहे हैं, इवन, अ, जैसे कि सुरभि वीडियोस भी बनाती है सिमिलर बैकग्राउंड से रिलेटेड, तो काफ़ी लोगों से कांटेक्ट भी होता है जो यहाँ पर शिफ्ट हो रहे हैं इंडिया से सिमिलर डोमेन में। हमें इतना समझ में आया है कि अभी के टाइम पे IT market बहुत अच्छा है जर्मनी में, बहुत सारी जॉब्स हैं। और दूसरी चीज़, यहाँ की गवर्नमेंट अब ओपन है कहीं से भी लोगों को हायर करने के लिए, स्पेशली IT background के बारे में। तो आज हम स्पेसिफिक बात करेंगे IT Professionals का।
हाँ, तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करती हूँ जहाँ से हम लोग जॉब स्टार्ट करते हैं ना, तो हमारे दिमाग में एक चीज़ होती है कि कंपनीज जो हैं वो वीज़ा स्पॉन्सरशिप देगी या नहीं देगी, है ना।
हम्म,
अगर आप इंडिया में बैठ के अप्लाई कर रहे हो तो वेदर कंपनी आपको ओपनली बोलेगी कि यार आ जाओ या, या वीज़ा स्पॉन्सर करेगी या नहीं। तो हम आपको एक चीज़ बता देते हैं, यहाँ पर अदर देन दूसरी कंट्रीज जो हमने सुना है, जर्मनी में वीज़ा स्पॉन्सरशिप नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती।
कि ये एक चीज़ मैं क्लेरिफाई करता हूँ, काफ़ी लोग पूछते भी हैं मैसेज करके कि कौन सी कंपनी वीज़ा स्पॉन्सर करती है, कौन सी नहीं करती। ऐसा स्पेसिफिक यहाँ पर कुछ है नहीं, जैसा कि यूएस में, यूके में होता है। यहाँ पर जनरली ये है, आज के टाइम पे IT में जॉब्स बहुत हैं, हर कोई भी कंपनी रैंडमली वीज़ा देने के लिए रेडी है, कई कंपनीज नहीं भी रेडी है। तो वीज़ा स्पॉन्सरशिप नाम की कोई चीज़ नहीं होती। ये क्या करते हैं, अगर आपने इंटरव्यू दिया, आपके पास अगर जॉब ऑफर है, आप जाओ वर्क परमिट अप्लाई करो इंडिया में या जिस भी कंट्री से आप देख रहे हैं, अपनी एम्बेसी में जाकर जर्मनी का आपको वर्क परमिट मिल जाएगा।
हाँ।
सिंपल है, आपको बस जॉब ऑफर चाहिए, दैट्स इट.
हाँ, इन केस आपके पास जॉब कॉन्ट्रैक्ट है, जॉब ऑफर है जर्मनी का, तो आपको वीज़ा जो है वो वर्क परमिट में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके लिए आपको एम्बेसी जाना पड़ेगा और वो आठ हज़ार साढ़े आठ हज़ार रुपये लगते हैं। तो इतना पैसा भी नहीं है, इन्वेस्टमेंट भी नहीं है, एंड इट्स जस्ट एक प्रोसेस है जो आपको फॉलो करनी पड़ेगी।
हाँ एग्जैक्टली।
सेकेंड चीज आती है कि यार एक चीज होती है ना दीपक कि इंडिया में ही बैठ के आप जॉब अप्लाई कर रहे हो तो लोगों को ये भी लगता है कि यार हमें क्यों लेंगे वो, यहीं के लोगों को नहीं लेंगे। तो मैं सिर्फ आपके मोटिवेशन के लिए एक चीज बता देती हूँ। इन केस आपने रिसेंटली इंटरव्यू दिया है ना, आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो, आपने रिसेंटली इंटरव्यू दिया और आपका नहीं हुआ, तो उसका सिर्फ एक ही रीजन हो सकता है, और वो रीजन क्या हो सकता है दीपक?
देखो वो स्पेसिफिक रीजन या जो मतलब ऑफ कोर्स आपका इंटरव्यू अच्छा गया, हम ये अज्यूम करके चल रहे हैं, वो यही हो सकता है कि जो वीजा प्रोसेस में टाइम होता है ना, काफी जगह पे थोड़ा ज्यादा लगता है। फॉर एग्जांपल अगर इंडिया से काफी लोग वीजा अप्लाई कर रहे हैं तो छह महीने, चार, सात, आठ महीने लग जाते हैं, प्रॉब्ली आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही। और वहीं कोई बंदा फॉर एग्जाम्पल रशिया से अप्लाई कर रहा है सिमिलर प्रोफाइल के लिए और उसको वीजा जल्दी मिल रहा है, तो वो देखेंगे कौन बंदा जल्दी अवेलेबल है, वो एक रीजन हो सकता है। अदर देन दैट कोई रीजन नहीं है आज के टाइम पे कि ये लोग बाहर से हायर ना करें। और एक और सबसे बड़ा मेजर रीजन ये है कि ये लोग बाहर से हायर, स्पेशली अगर मैं बात करूं इंडिया की, इंडिया IT hub है, सबको पता है दुनिया में बहुत अच्छे IT engineers available हैं इंडिया में।
हम्म
और यहाँ के टाइम पे जर्मनी की बात छोड़ो, यूरोपियन यूनियन में भी IT professionals specifically वो लोग जिनके पास इंजीनियरिंग की डिग्री है नहीं है, बहुत कम है।
हम्म
इसलिए दे वांट द पीपल जो कि इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं, IT background से हैं, यूनिवर्सिटी डिग्री है जिनके पास, और उसके मामले में इंडिया में तो खूब भर भर के हैं।
हम्म हम्म। तो मैं आपको एक चीज और बता देती हूँ। एक और क्वेश्चन होता है कि यार हम कितने एक्सपीरियंस पे बाहर अप्लाई करें और कितने एक्सपीरियंस जो होता है वो हमारे चांसेस को इंक्रीज कर देगा।
हम्म।
तो वो होता है यहाँ पर three plus three plus years of experience और आपके पास यूनिवर्सिटी डिग्री, ऑफ कोर्स हमारे पास सबके पास यूनिवर्सिटी डिग्री होती है और यहाँ पर रिकॉग्नाइज्ड भी होती है। और अगर आपके पास तीन से ज़्यादा, तीन साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है तो आई थिंक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो और आपके चांसेस जो हैं वो इंक्रीज होंगे। उससे थोड़ा कम एक्सपीरियंस होता है तो शायद प्रॉब्लम आ सकती है, पर अगर इससे ज़्यादा है तो और अच्छी बात है।
अच्छा है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन फिर लोगों के दिमाग में आता है वो आता है लैंग्वेज, कि इंग्लिश लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट कितनी है, जर्मनी में जर्मन लैंग्वेज स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स कितनी होती हैं।
हम्म
तो सुरभि आज के टाइम पे तुमने क्या ऑब्जर्व किया है सिनेरियो?
हम्म। कोविड से पहले की सिचुएशन से कोविड के बाद की सिचुएशन, जितने लोग मुझसे कांटेक्ट कर रहे हैं और जिन लोगों को मैं जानती हूँ, क्योंकि मैं इस टॉपिक में हमेशा बात करती रहती हूँ, जितना मुझे यहाँ पर पता चला है वो ये है कि IT Professionals के लिए तो ये लोग इंग्लिश स्पीकिंग कलीग्स ही मांग रहे हैं, तो जर्मन तो कहीं पर वो मेंशन ही नहीं करते हैं। कुछ स्पेसिफिक प्रोफाइल्स होती हैं जहां पर वो जर्मन मेंशन करते हैं, पर IT professions के लिए, प्रोफेशनल्स के लिए ये एक रिक्वायरमेंट है ही नहीं है, क्योंकि सब कुछ जो है वो इंग्लिश में डील करते हैं।
एग्जैक्टली, क्योंकि यार अब ना चीज़ें बहुत ग्लोबल हो चुकी हैं और specific to IT domain market बहुत अच्छा है, जॉब काफ़ी हैं और ऐसा कोई ज़्यादा स्पेसिफिक क्राइटेरिया बचा नहीं। कुछ जगह है, हो सकता है, पर मेजॉरिटी मेजरली अब आप ज़्यादातर रिक्वायरमेंट इंग्लिश से रिलेटेड होती है। उनको चाहिए आप इंग्लिश में ओके हैं, that's it, आप अप्लाई कर सकते हैं। तो वो एक चीज़ बहुत अच्छी हो गई है टाइम के साथ, इसलिए हम बोल रहे हैं कि ये बहुत अच्छा टाइम है जॉब अप्लाई करने के लिए IT वाले लोगों के लिए, स्पेसिफिक टू Germany.
मैं तो बस आपको ये बोल सकती हूँ कि this is the best time. अगर आप सोच रहे हो कि आपको बाहर जाना है, अपना करियर प्रोफेशन दूसरी कंट्री में बनाना है, if you are thinking Canada, US, UK etcetera etcetera, so this is the time in Germany, क्योंकि जर्मनी की गवर्नमेंट भी बहुत सपोर्ट कर रही है, प्लस जो कंपनीज हैं वो भी दोनों हाथों से बोल रही हैं, welcome कर रही हैं कि प्लस प्लीज यहाँ पर आ जाओ।
Exactly या।
एक चीज मैं आप लोगों को और यहाँ पर मेंशन करना चाहती हूँ, जो ऑफ कोर्स हमारे एक्सपीरियंस जो लोगों से हमने बात करी है उससे पता चला, वो है यहाँ पर अगर आप रीलोकेट होते हो इंडिया से या किसी और कंट्री से, तो यहाँ पर कितना सपोर्ट कर रही हैं कंपनी। तो दीपक, क्या हमारा एक्सपीरियंस रहा इसमें?
अच्छा, ये भी बहुत बड़ा मेजर क्वेश्चन होता है दिमाग में कि सैलरी, ऐसा तो नहीं है कि इंडिया से लोग हमें हायर कर रहे हैं तो सैलरी में कॉम्प्रोमाइज करना पड़ सकता है, और रिलोकेशन अमाउंट के बारे में हम बात करते हैं तो सैलरी में आपको कॉम्प्रोमाइज करने की जरूरत नहीं है, आप निगोशिएट कर सकते हो। अच्छी सैलरी ऑफर हो रही है आज के टाइम पर IT में, अच्छी खासी आपको सैलरी मिल रही है, आप मार्केट स्टैंडर्ड चेक कर सकते हो। ऑफकोर्स सबके एक्सपीरियंस के हिसाब से अलग अलग डोमेन में अलग अलग सैलरी होती है, तो आप अपने हिसाब से निगोशिएट कर सकते हो। सेकंड चीज आती है रिलोकेशन अमाउंट। आज के टाइम पे कंपनीज अच्छा खासा रिलोकेशन अमाउंट भी दे रही हैं आपको। जर्मनी, इंडिया से जर्मनी शिफ्ट हो रहे हैं आप, या किसी और एशियन कंट्री से जर्मनी शिफ्ट हो रहे हैं आप। हमने काफी फ्रेंड से, मतलब लोगों से सुना भी है, दस हजार यूरो तक भी रिलोकेशन अमाउंट मिला है, कईयों को उससे ज्यादा भी मिला है, उससे कम भी मिला है, तो
डिपेंडिंग ऑन कि आप किस प्रोफाइल पे जा रहे हो।
Exactly
पर अगर आप सैलरी पे एक हद तक नेगोशिएट कर रहे हो और उसके बाद नहीं कर पा रहे हो तो आपको रीलोकेशन सपोर्ट मिलेगा, जो कि बहुत अच्छी बात है।
एग्जैक्टली
मतलब वी हैव हर्ड दस हजार यूरो तक, तो हो सकता है आपको भी इससे कम या ज़्यादा मिले। तो दिस इज ऑल्सो समथिंग जो हमें आप लोगों से शेयर करना था।
हाँ, क्योंकि अगर आप कहीं ना कहीं सैलरी में आपका नेगोशिएशन एक पॉइंट पे जाकर रुक गया तो आप रिलोकेशन अमाउंट पे नेगोशिएट कर सकते हो।
एंड प्लस दीपक, हम लोग क्या है ना, हिचकते भी हैं कि वेदर यार हम मांगे इससे ज्यादा पैसा या नहीं मांगे।
हम्म। हाँ, हमें ये लगता है कि अपॉर्चुनिटी मिल रही है यार, जो मिल रहा है ले लो, देखेंगे, पर नहीं, आप ओपनली निगोशिएट करो आज के टाइम पर।
हाँ। हम्म।
एंड ऑफ द डे तो निगोशिएशन है ना ये दोनों तरफ से, और जैसा मार्केट है आज के टाइम पे, आपका अगर स्किल्स है और आप मैच हो रहे हो तो आपको जो मनचाही सैलरी है वो मिल जाएगी, ऑफकोर्स उनके रेंज में होनी चाहिए।
हाँ, तो नेक्स्ट पॉइंट जो है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है, ऑफ कोर्स आपको हेल्प करेगा अगर आपको चूज करना है तो। वो क्या पॉइंट है दीपक नेक्स्ट?
वो है कि मैं आपको एक ना एक ब्रॉड आइडिया देता हूं कि किस तरह की कंपनीज में आप स्पेशली इंडिया से बैठ के अप्लाई कर सकते हैं। वो है कि आप या तो जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, बड़ी IT companies हैं, उनमें अप्लाई करो, या फिर जो स्टार्टअप्स हैं स्पेसिफिकली, चाहे वो लोकल यहाँ से शुरू हुई हैं या बाहर से फंडेड हैं, स्टार्टअप्स में आप अप्लाई करो, अच्छी सैलरी मिलेगी, इजीली जॉब मिलेगी आपको। और एक चीज मैं आपको बताता हूं कि जब आप कंपनी को सर्च कर रहे होते हैं ना, तो हो सकता है आपको ऐसी कंपनीज में जॉब भी मिल जाए जो मैं बताने जा रहा हूं। कुछ ऐसी स्पेसिफिक कंपनीज आप सर्च करो जिनमें एम्प्लॉयज 200 से टू, 250, 300 या 500 तक एम्प्लॉयज हैं। आप उनका प्रोफाइल जाके चेक करो लिंक्डइन पे कि वो कहाँ से कंपनी शुरू हुई है। अगर कोई स्मॉलर टाउन्स में जर्मनी में शुरू हुई है और मेजॉरिटी ऑफ एम्प्लॉयज उनके जर्मन है और जॉब डिस्क्रिप्शन भी जर्मन लैंग्वेज में है, तो वो आपका टाइम वेस्ट हो सकता है। वहां पे मुझे नहीं लगता कि वो प्रेफर करेंगे बाहर से लोगों को। इसलिए आप कोशिश करो कि जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, मीडियम स्मॉल स्केल की कंपनीज है लेकिन बाहर की कंपनी यहाँ पे सेटअप है, और स्टार्टअप्स, इनमें आपको बहुत इजीली अपॉर्चुनिटी मिल जाए। इसके बाद कौन सी ऐसी मेजर सिटीज हैं जहां पे आपको बहुत ज्यादा चांसेस बनते हैं, वो सुरभि बताएगी।
कौन से सिटीज़ हैं? सो अभी तक मैंने जितना भी सुना है लोगों से, जिन लोगों को डायरेक्टली इंडिया में जॉब मिली है, मेजरली जो है वो बर्लिन में, क्योंकि बर्लिन में स्टार्टअप जो है, बर्लिन को एज ए स्टार्टअप हब बोला जाता है यहाँ पर, और स्टार्टअप में जो है वो टैलेंट ढूंढते हैं, तो वो टैलेंटेड लोगों को ढूंढते हैं और वो कहीं पर भी हैं वर्ल्ड में, किसी भी कोने में है, वहाँ से वो लोग रिक्रूट करते हैं। सेकेंड इज म्यूनिक। म्यूनिक भी जो है एक स्टार्टअप्स तो है ही है यहाँ पर, अदर देन दैट यहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी इंटरनेशनल कंपनीज हैं जिसकी वजह से यहाँ पर चांसेस बढ़ जाते हैं। एंड then फ्रैंकफर्ट, अगर बैंकिंग में अगर आप लोग हो, इवन IT professions में, तो ये जगह जो हैं, ये तीन ऐसी जगह हैं जो आप टारगेट कर सकते हो। और दीपक ने जैसा बोला कि छोटी कंपनीज, तो यहाँ पर जर्मनी में क्या होता है ना, फैम, फैमिली वाली कंपनीज होती हैं जो 50 से 100 एम्प्लॉय होती हैं, जो छोटे से स्टार्ट होती हैं फिर 500 तक एम्प्लॉयज पहुंच जाती है, वो कभी भी ना बाहर के लोगों को वेलकम नहीं करती हैं क्योंकि उनका वही जर्मन कल्चर होता है। वही कंपनीज आपको वेलकम करेगी जो अभी अभी या तो उनको बहुत ज़्यादा फंडिंग मिली है, जैसा दीपक ने बोला है स्टार्टअप है, और स्टार्टअप भी ऐसी है जहाँ पर बहुत डिफरेंट डिफरेंट जगह के कल्चर के लोग हैं। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है कि वेयर टू टारगेट, क्योंकि अगर आप सही टारगेट नहीं करोगे तो हो सकता है कि आपको तीन महीने बाद या दस एप्लीकेशन के बाद जॉब मिले। तो वही रीजन था कि हमने आपको ये पॉइंट बताया।
हाँ, मैं मैं सीरियसली आपको सजेस्ट करूंगा, आप थोड़ा टाइम ना लिंक्डइन पे स्पेंड करो, कंपनी का प्रोफाइल चेक करो, लिस्ट बनाओ कैसे एम्प्लॉयज हैं, कहां कहां से इन्होंने रिक्रूट किए हुए एम्प्लॉयज हैं वो देखो, और आप ये चेक करो कि ये कंपनी मतलब स्टार्टअप है, मल्टीनेशनल कंपनी है, इसके जो एम्प्लॉयज हैं ये बाहर से इन्होंने हायर किए हैं या नहीं किए हैं। फिर जाके उनको अप्रोच करो तो आपके लिए जॉब ढूंढना बहुत ईजी हो जाएगा कंपेरेटिवली। और सेकंड पॉइंट ऑफकोर्स मैं बताना चाहता हूं कि जैसे तो सुरभि ने बोला कि बर्लिन, म्यूनिक, फ्रैंकफर्ट ये बहुत ज्यादा ग्लोबल सिटीज हो गई हैं आज के टाइम पर।
हम्म।
यहाँ पे लोग माइंड नहीं करते आप किस कंट्री से आ रहे हो, और स्पेसिफिक टू IT में बोल रहा हूं कि यहाँ पर आपको इतनी कंट्रीज से लोग मिलेंगे देखने के लिए IT professionals, तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये।
इसके बाद मैं एक और चीज़ बता देती हूँ कि Other than IT professionals जो मैंने बोला था कि दूसरे लोगों के लिए, तो इन केस अगर आप और कोई डिग्री है आपके पास और अगर आपके पास फाइव इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है या पाँच साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है तो स्टिल आपके चांसेस हैं यहाँ पर। तो उसके बारे में कभी हम और बात करेंगे कि यहाँ पर और दूसरे प्रोफाइल्स या और दूसरे डोमेन्स में क्या Job market है। पर IT Professionals या softwareengineers जो इंडिया में बैठ के हम लोगों को देख रहे हैं, for them this is the best time. आप ये जितने भी हमने पॉइंट्स बताए हैं बेस्ड ऑन our experience, उसको देख सकते हो, उसको फॉलो कर सकते हो और हो सकता है कि आपको इसमें सक्सेस मिल जाए।
ओके, एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं मतलब मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। हमने अपने पुराने वीडियोस में भी बोला है कि अगर आपको बेसिकली आपके स्किल्स पे कॉन्फिडेंस है और आपको लग रहा है कि आपको हो जाएगा, आपको कॉल मिल जाएगा, आपका डेफिनेटली हो जाएगा कहीं ना कहीं, तो आप जॉब सीकर वीजा करके भी एक अपॉर्चुनिटी होती है, वो लेके आ सकते हो। छह महीने का आपको वीजा मिलता है, आप जर्मनी आइए। क्योंकि कई बार क्या होता है ना, ये लोग, इन्होंने फॉर एग्जांपल दो लोगों का इंटरव्यू लिया, स्किल्स दोनों के सेम है, एक बंदा जर्मनी में है, एक इंडिया में है, तो वो जो जर्मनी में है उसको हायर करेंगे obviously हाँ, तो आप और श्योरिटी भी रहेगी ये बंदा यही है, ज्वाइन कर लेगा, इंडिया वाला आएगा नहीं आएगा, यू नेवर नो।
because of time limitation of course. हाँ,
तो जॉब सीकर वीजा छह महीने के लिए मिलता है, आप आओ यहाँ पर जॉब ढूंढो, मिल गई तो फटाफट आपका जो जॉब सीकर वीजा है वो आपका वर्क परमिट में इमीडिएटली यहीं पे कन्वर्ट हो जाएगा। तो वो आपका, लेकिन वो वो लोग करें जो रेडी हैं रिस्क लेने के लिए, मतलब जॉब छोड़ के आप आ गए बहुत सारे पैसे लगा के और बाई चांस कई लोगों को नहीं भी मिलती, वापस जाना पड़ता है, तो उस पर भी रिसर्च कर सकते हैं।
हाँ, तो this is the right time and हाँ ऑफ कोर्स वो आपका जो जॉब सीकर वीजा, वीजा है और जॉब मिल गई तो आप Blue Card में भी कन्वर्ट हो कर सकते हो। तो वो Blue Card वीज़ा के बारे में भी हमने पहले जो है वो वीडियो बनाया, वो हम डाल देंगे।
हाँ।
बाकी मैं अपने व्यूअर्स से एक लास्ट चीज बोलना चाहती हूँ, अगर आप लोग रिसेंटली म्यूनिख में आए हो as a IT professional, software engineer हो और आपको डायरेक्टली जॉब मिली है इंडिया से यहाँ पर, तो प्लीज़ कॉन्टैक्ट अस। अगर आप लोग अपना जो एक्सपीरियंस है, आपने कैसे टारगेट किया, क्या आपने फॉलो करी स्टेप्स, वो हम लोगों के व्यूअर्स से अगर आप शेयर करना चाहते हो तो प्लीज़ आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो Instagram पे या फिर यूट्यूब पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
हम्म
और हम चाहते हैं कि आप वो एक्सपीरियंस भी शेयर करो because
डेफिनेटली बहुत हेल्पफुल होगा। काफी लोग ट्राई करते हैं और समझ नहीं आता है, मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि ना आ, कहीं ना कहीं वो इन्फॉर्मेशन मिसिंग होती है, उनको समझ नहीं आता कैसे करना है, किस चीज को टारगेट करें। तो जो लोग वो कर चुके हैं या जिन्होंने रिसेंटली ऐसा किया, अगर वो एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं तो बहुत सारे लोगों की हेल्प होगी।
या तो बहुत बहुत आप लोगों का welcome है हमारे चैनल पे, आप बिल्कुल आ सकते हैं। तो गाइज इसी के साथ हम लोग जाते हैं और Job market अच्छा है, जॉब अप्लाई करो, स्टेप्स जो है वो फॉलो करते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में जो कि इंफॉर्मेटिव होगा या फिर Travel वीडियो होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगे वो जरूर बताना।
और अगर आपके कुछ और क्वेरीज हैं तो आप please comment करना, हम कोशिश करेंगे answer करने की।
I grew up in a place what to chase. Told you how to run the race.
और अगर कुछ broad range में कोई आपको topic पे वीडियो बनवाना है तो आप प्लीज़ comment करना, हम उस पर भी video बनाने की कोशिश करेंगे।
Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
एंड ऑफ course आप लोग please do not forget to like, share and subscribe and press the bell icon, क्योंकि हम लोग इस चैनल पे अब बहुत सारे informative videos की सीरीज लेके आने वाले हैं जो आप लोगों के लिए help करेगी।
Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna claim bad things, what could go wrong, what things, but
Bye bye guys.
Bye.
success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down.